छः सौ छिहत्तर का vargmul बिल्कुल आसान है दोस्तों, इसके हम प्राइम फैक्टर कर देंगे। प्राइम फैक्टर करने के लिए आप जानते हैं अपने प्राइम नंबर से डिवाइड करना पड़ेगा। प्राइम नंबर कौन से हैं? टू, थ्री, फाइव, सेवन। ये वन से लेकर टेन तक के प्राइम नंबर है। सर्वप्रथम दोस्तों अपना टू से डिवाइड करना शुरू करते हैं। तो देखिए छः सौ छिहत्तर को मैं दो से भाग करता हूँ तो कितना, तीन मिल गया, कितना छः आ गया, माइनस किया ज़ीरो आ गया, सात को यहाँ ले आया कितना, तीन बार चला गया कितना, छः आ गया, माइनस किया कितना, एक आ गया, छः को यहाँ पे ले आया कितना, सोलह हो गया, कितना आठ बार चला गया कितना, सोलह आ गया, माइनस किया ज़ीरो आ गया, कितना आ रहा है दोस्तों आपका तीन सौ अड़तीस आ रहा है। फिर हम इसमें दो का डिवाइड करते हैं तीन सौ अड़तीस में। देखिए जब तक दो का डिवाइड होता रहेगा ना तब तक हम बार बार दो का डिवाइड करते जाएंगे, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। तो कितनी बार हो रहा है दोस्तों आपका, एक बार और छः बार और आपका नौ बार, कितना आ गया एक सौ उनसत्तर आ गया। अब देखिए दोस्तों एक इम्पोर्टेंट बात बताने वाला हूँ। इसमें हमने तीन का डिवाइड करके चेक किया, नहीं हो रहा है, पाँच का नहीं हो रहा है, सात का नहीं हो रहा है। आगे प्राइम नंबर कौन सा है, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस। इसमें अपना तेरह का डिवाइड हो रहा है। देखिए यहाँ पे डिवाइड होने का मतलब क्या है, कंप्लीट डिवाइड होना चाहिए। कितनी बार हो रहा है दोस्तों आपका, तेरह बार हो रहा है। फिर हमने तेरह में तेरह का डिवाइड किया, कितना, एक बार आ गया। तो यहाँ पे छः सौ छिहत्तर के आपके यह फैक्टर आ गए दो, देखिए दो बार है और तेरह भी दो बार है। और हमें क्या चाहिए दोस्तों, इसका vargmul का वैल्यू चाहिए। दो समान संख्याओं का जोड़ा, दो समान संख्याओं का जोड़ा, और क्या करना है, प्रत्येक जोड़े में से इस संख्या को एक बार यहाँ लिख देना है। तेरह का तेरह के साथ जोड़ा और इसमें से इसको एक बार यहाँ लिख दिया। अब इनका आपस में गुणा किया, कितना आ गया, छब्बीस। तो इस प्रकार से अपना छः सौ छिहत्तर का vargmul का वैल्यू कितना आ गया, ट्वेंटी सिक्स, यानी छब्बीस आ गया। सात सौ चौरासी का vargmul बहुत आसान तरीके से। तो दोस्तों क्या करना है, इसके लिए अपना प्राइम फैक्टर करने हैं। प्राइम फैक्टर करने के लिए अपना प्राइम नंबर से डिवाइड करना पड़ेगा। टू, थ्री, फाइव, सेवन, ये वन से लेकर टेन तक के प्राइम नंबर है, यानी अभाज्य संख्याएं हैं। सर्वप्रथम दोस्तों अपना दो से डिवाइड करना है। तो सात सौ चौरासी में हम दो का डिवाइड करते हैं तो कितना, तीन बार चला गया, कितना छः आ गया, माइनस किया एक आ गया, आठ को यहाँ ले आए कितना, नौ बार डिवाइड हो गया, कितना अट्ठारह आ गया, माइनस किया ज़ीरो आ गया, चार को यहाँ ले आए कितना, दो बार डिवाइड हो गया, कितना चार आ गया, माइनस किया ज़ीरो आ गया, तो कितना आ गया दोस्तों, तीन नौ दो बार डिवाइड हो गया। फिर इसमें दो का डिवाइड हो रहा है कितना, एक बार और नौ बार और छः बार। फिर इसमें दो का डिवाइड हो रहा है एक सौ छियानवे में कितना, नौ बार और आठ बार। फिर इसमें दो का डिवाइड हो रहा है अंठानवे में कितना, चार बार और नौ बार, कितना आ गया उनपचास। अब देखिए ध्यान से दोस्तों, उनपचास में अपना किसका डिवाइड हो रहा है, तीन का नहीं हो रहा है, पाँच का नहीं हो रहा है, लेकिन सात का हो रहा है। कितना, सात बार, सात में सात का डिवाइड किया कितना, एक आ गया। ओके, यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए दोस्तों आगे समझते हैं। तो सात सौ चौरासी के आपको फैक्टर क्या मिल गए, ये सारे सात सौ चौरासी के फैक्टर है। इसमें आपका यहाँ पर देख सकते हैं दो कितनी बार आ रहा है, एक दो तीन चार, और सात आपका दो बार आ रहा है। हमें क्या चाहिए दोस्तों, इसका वर्गमूल का वैल्यू चाहिए। तो दो समान संख्या का जोड़ा, दो समान संख्या का जोड़ा, दो समान संख्या का जोड़ा, और प्रत्येक जोड़े में से इसको एक बार यहाँ पर लिख देना है। ठीक है, अब इन सब का हम मल्टीप्लाई करें तो कितना आ गया दोस्तों आपका अट्ठाईस आ गया, यानी सात सौ चौरासी का वर्गमूल कितना है आपका अट्ठाईस है। ओके, अब ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताओ। आठ सौ इकतालीस का वर्गमूल कैसे निकालें, बिल्कुल सिंपल आसान तरीके से। दोस्तों हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड को काम में ले रहे हैं। अपने प्राइम नंबर से डिवाइड करना है, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस तेईस और आपका उनतीस, ये प्राइम नंबर है। अब दोस्तों आपको मैं कुछ ट्रिक और नियम बताना चाहूँगा, उनके द्वारा आप अपना कैलकुलेशन कई गुना फास्ट कर सकते हैं। यदि किसी नंबर का इकाई अंक यानी यूनिट डिजिट ज़ीरो दो चार छः आठ इनमें से कोई हो तो वे नंबर आपके दो से डिविड डिविजिबल रहते हैं, यानी दो से डिवाइड होगा वो आपका। <coughs> तो ये दो से डिवाइड नहीं हो रहा है। ठीक इसी तरीके से अपना तीन की बात कर लेते हैं, तो अंकों का योग करने पर ये नियम है, इनके द्वारा आप अपना देखिए कैलकुलेशन फास्ट कर सकते हैं। कैसे होगा कैलकुलेशन फास्ट? अब इस नंबर को देखा, यूनिट डिजिट देखा, यदि इनमें से नहीं है मतलब दो से डिवाइड नहीं होगा। फिर तीन का नियम लगाया, यदि तीन से नहीं हो रहा है तो फिर तीन को क्रॉस लगा देंगे। ऐसे सीक्वेंस जिससे डिवाइड होगा उससे डिवाइड कर देंगे। ठीक है, ओके, तो ऐसे करके mathematics आपका स्ट्रॉन्ग हो जाता है। तो यहाँ पर कितना आ रहा है, तेरह। तेरह देखिए आपका तीन से डिवाइड नहीं होगा, मतलब ये संख्या भी आपकी तीन से डिवाइड नहीं होगी। पाँच की बात कर लेते हैं, नियम क्या रहता है, इकाई अंक आपका जीरो या पाँच रहना चाहिए, तो ये नहीं है, पाँच से नहीं है। ऐसे चेक करते गए हम और उनतीस तक पहुँच गए। तो इसमें उनतीस का डिवाइड किया दोस्तों, तो आठ सौ इकतालीस में आप उनतीस का डिवाइड कर सकते हैं। कितनी बार हो गया दोस्तों, उनतीस बार डिवाइड हो गया। जितनी बार डिवाइड होता है वो इसके नीचे लिखना है। फिर उनतीस में उनतीस का डिवाइड किया, कितना, एक आ गया। तो दोस्तों आठ सौ इकतालीस के हमारे पास फैक्टर क्या आ गए, उनतीस गुणा उनतीस। हमें क्या चाहिए इसका vargmul का वैल्यू, तो क्या करना है, दो समान संख्याओं का पेयर बनाया और उसमें से इसको एक बार यहाँ लिख दिया। तो इस प्रकार से आठ सौ इकतालीस का Square Root का वैल्यू कितना आ गया, उनतीस आ गया। चौंसठ का vargmul कितना होता है, अभाज्य गुणनखंड विधि यानी प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से निकालेंगे। इसके लिए करना क्या है, अपने प्राइम नंबर से डिवाइड करना है। टू थ्री फाइव सेवन, ये वन से लेकर टेन तक के प्राइम नंबर है। सर्वप्रथम दोस्तों अपना टू से डिवाइड किया तो देखिए चौंसठ में जब आप दो का डिवाइड करते हैं तो तीन बार चला गया, छः आ गया, माइनस किया ज़ीरो आ गया, चार को यहाँ ले आए कितना, दो बार डिवाइड हो गया कितना, चार आ गया, माइनस किया ज़ीरो आ गया, कितना, बत्तीस बार डिवाइड हो रहा है। फिर इसमें दो का डिवाइड किया बत्तीस में कितना, सोलह आ गया, सोलह में दो का डिवाइड किया आठ आ गया, आठ में दो का डिवाइड किया चार आ गया, चार में दो का डिवाइड किया दो आ गया, दो में दो का डिवाइड किया आपको एक मिल गया। तो इस तरीके से आपके पास यहाँ पर चौंसठ के ये है फैक्टर आगे दो कितनी बार आ रहा है देख लें, एक दो तीन चार पाँच छः।
हमें क्या चाहिए दोस्तों, इसका वर्गमूल का वैल्यू दो समान संख्याओं का पेयर, दो समान संख्याओं का पेयर, दो समान संख्याओं का पेयर, इस प्रकार से जोड़े बना दिया और प्रत्येक जोड़े में से इस संख्या को एक बार हम यहाँ लिख देंगे। ठीक है, इनका गुणा किया कितना आ गया आठ, तो यानी चौंसठ का वर्गमूल कितना होता है दोस्तों आपका आठ होता है। आसान है। बारह सौ पच्चीस का वर्गमूल, वर्गमूल को इंग्लिश में Square Root और गणित में अंडर रूट सिंबल के द्वारा लिखते हैं। अभी हम अपना प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड काम में लेंगे, यानी दिए गए नंबर की फैक्टर करना है। फैक्टर करने के लिए आपको पता है क्या करना रहता है, अपना प्राइम नंबर से डिवाइड करना रहता है। प्राइम नंबर कौन से हैं दोस्तों, टू, थ्री, फाइव, सेवन, ये वन से लेकर टेन तक की प्राइम नंबर है जो आपको हमेशा याद होने चाहिए। दोस्तों सर्वप्रथम अपना टू से डिवाइड करना चेक करना है। यदि किसी नंबर का यूनिट डिजिट आपका ज़ीरो, टू, फोर, सिक्स, एट इनमें से कोई है तो वे नंबर आपके टू से डिविजिबल रहते हैं, यानी वो टू से डिवाइड होगा। अब ये मैं नियम क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इन नियम के द्वारा आप अपना कैलकुलेशन कई गुना फास्ट कर सकते हैं। कैसे, इसको देखा, इसका यूनिट डिजिट देखा, यदि इनमें से नहीं है मतलब ये आपका टू से डिवाइड नहीं होगा, चेक ही नहीं करना है। ऐसे आगे डायरेक्ट थ्री पे मूव कर लिए। थ्री का क्या नियम रहता है, डिजिट का सम करने पर वो थ्री से डिविजिबल होना चाहिए, यानी अंकों का योग करने पर तीन से विभाज्य होना चाहिए। इसके अंकों का योग क्या तीन से विभाज्य नहीं, आगे पाँच पे जाओ। पाँच का क्या नियम है, इकाई अंक आपका ज़ीरो या पाँच होना चाहिए, तो इसका इकाई अंक पाँच है, देख सकते हैं, मतलब ये आपका पाँच से विभाज्य है। तो इसमें पाँच का देखिए हम डिवाइड करते हैं बारह सौ पच्चीस में कितना, दो बार डिवाइड हो गया, दस आ गया, माइनस किया दो आ गया, दो को यहाँ ले आए, कितना चार पंजा बीस आ गया, माइनस किया दो आ गया, पाँच को यहाँ ले आए, कितना पाँच बार डिवाइड हो गया, कितना पच्चीस आ गया, माइनस किया ज़ीरो आ गया, कितना आ रहा है दोस्तों आपका दो सौ पैंतालीस आ रहा है। फिर इसमें हम पाँच का डिवाइड करें तो कितना आ रहा है, चार बार और नौ बार, कितना उनपचास आ गया। उनपचास में देखिए आपका पाँच का डिवाइड नहीं हो रहा है, लेकिन सात का डिवाइड हो रहा है, तो सात का डिवाइड किया कितना, सात बार हो गया, सात में सात का डिवाइड आपका एक बार, तो बारह सौ पच्चीस के आपके पास फैक्टर क्या आ गया, ये पाँच गुणा पाँच, सात गुणा सात। हमें क्या चाहिए, बारह सौ पच्चीस का अंडर रूट का वैल्यू यानी वर्गमूल का वैल्यू चाहिए। तो करना क्या है, दो समान संख्या का जोड़ा, दो समान संख्या का जोड़ा, प्रत्येक जोड़े में से इस संख्या को एक बार हम यहाँ पर लिख देते हैं। अब इन सब का गुणा किया कितना आ गया पैंतीस, तो इस प्रकार से बारह सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना आ गया, पैंतीस आ गया।
81 का Square Root यानी इक्यासी का vargmul by using prime factorization method. इसके हमें फैक्टर यानी गुणनखंड करने हैं। इसके लिए अपना प्राइम नंबर से डिवाइड करना है। टू थ्री फाइव सेवन, ये वन से लेकर टेन तक के प्राइम नंबर है। दोस्तों यदि हम इसमें चेक करें टू का डिवाइड करके तो यह टू से डिविजिबल नहीं है, लेकिन यदि हम इसमें थ्री का डिवाइड करें तो आप देख सकते हैं इसमें थ्री का डिवाइड किया कितना, दो बार डिवाइड हो गया, कितना छः आ गया, माइनस किया दो आ गया, एक को यहाँ ले आए कितना सात बार हो गया, कितना इक्कीस आ गया, माइनस किया ज़ीरो, कितना आ रहा है आपका सत्ताईस आ रहा है। देखिए सत्ताईस में फिर आपको चेक करना है क्या तीन का डिवाइड हो रहा है, तीन का डिवाइड हो रहा है सत्ताईस में कितना नौ बार, नौ में तीन का डिवाइड किया कितना तीन बार, तीन में तीन का डिवाइड किया दोस्तों आपका एक बार, यानी इक्यासी के आपके गुणनखंड के आगे ये इक्यासी के गुणनखंड आ गए। हमें क्या चाहिए दोस्तों, इसका अंडरूट का वैल्यू दो समान संख्या का जोड़ा, दो समान संख्या का जोड़ा, प्रत्येक जोड़े में से संख्या को एक बार यहाँ लिख देना। अब सबका गुणा किया कितना आ गया नौ, तो इस प्रकार से इक्यासी का vargmul का कितना वैल्यू आ गया नौ। एक हज़ार चौबीस का vargmul कैसे निकालें अभी हम सीखेंगे। अपना प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड काम में ले रहे हैं, इसमें अपने इसके प्राइम फैक्टर करने हैं। प्राइम फैक्टर करने के लिए अपना प्राइम नंबर से डिवाइड करना पड़ेगा। टू थ्री फाइव सेवन ये आपके प्राइम नंबर है। सर्वप्रथम दोस्तों अपना टू से डिवाइड करते हैं। पहले मैं आपको एक नियम बताना चाहूँगा, उस नियम के द्वारा आप किसी भी संख्या को देखकर यह पहचान सकते हैं क्या वो टू से डिविजिबल है। देखिए इसका यूनिट डिजिट देखिए, यदि किसी नंबर का यूनिट डिजिट आपका ज़ीरो टू फोर सिक्स एट इनमें से कोई है तो वे नंबर आपके टू से डिविजिबल रहते हैं। तो ये आपका देखिए यूनिट डिजिट क्या है, इसका फोर है, यहाँ पर फोर पड़ा है मतलब टू से डिविजिबल है, तो इसमें अपना टू का डिवाइड कर देते हैं। देखिए एक हज़ार चौबीस में टू का डिवाइड किया कितना, पाँच बार हो गया, कितना दस आ गया, माइनस किया ज़ीरो आ गया, दो को यहाँ ले आए कितना एक बार डिवाइड हो गया दो आ गया, माइनस किया ज़ीरो, चार को यहाँ ले आए कितना दो बार हो गया चार आ गया, माइनस किया ज़ीरो आ गया, कितना आ रहा है दोस्तों आपका पाँच सौ बारह आ रहा है। फिर इसमें अपना दो का डिवाइड करें कितना आ रहा है, ऐसे करके आप चेक कर सकते हैं। दो पाँच, छः। फिर इसमें दो का डिवाइड कर दिया, कितना? एक, दो, आठ। फिर अपना इसमें दो का डिवाइड हो रहा है कितना? छः और चार बार। फिर इसमें दो का डिवाइड हो रहा है चौंसठ में बत्तीस बार। बत्तीस में दो का डिवाइड सोलह बार। सोलह में दो का डिवाइड आठ बार। आठ में दो का डिवाइड चार बार। चार में दो का डिवाइड दो बार। दो में दो का डिवाइड आपका एक बार। तो इस तरीके से आपके यहाँ पर एक हज़ार चौबीस के ये सभी क्या है? प्राइम फैक्टर है। हमें क्या चाहिए? एक हज़ार चौबीस का अंडर रूट का वैल्यू यानी वर्गमूल का वैल्यू। तो करना क्या है? बिल्कुल सिंपल है, दो समान संख्याओं का पेयर बना दो, ओके, और प्रत्येक पेयर में से इस संख्या को एक बार आपको है जो यहाँ लिख देना है, इसमें से, फिर इसमें से, फिर इसमें से, फिर इसमें से और फिर इसमें से, यानी कितने पेयर बन रहे हैं देख गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। अब इन सब का हमें गुणा करना है, तो कितना आ गया दोस्तों आपके पास? बत्तीस आ गया। तो इस तरीके से अपना एक हज़ार चौबीस का वर्गमूल का वैल्यू कितना आ गया? बत्तीस आ गया। चार सौ चौरासी का वर्गमूल यानी Square Root यानी रूट का वैल्यू कैसे निकालें। अभी हम अपना प्राइम फैक्टर इस मेथड का में लेंगे। इसमें करना क्या है, इसके फैक्टर करने हैं। फैक्टर करने के लिए क्या करना है, अपने प्राइम नंबर से डिवाइड करना है। टू थ्री फाइव सेवन, ये वन से लेकर टेन तक के प्राइम नंबर है। सर्वप्रथम दोस्तों अपना टू से डिवाइड करना है, तो इसमें टू का डिवाइड किया, देखिए चार सौ चौरासी में दो का डिवाइड कितना, दो बार हो गया, कितना चार आ गया, माइनस किया ज़ीरो आ गया, आठ को यहाँ ले आए, कितना चार बार डिवाइड हो गया, कितना आठ आ गया, माइनस किया ज़ीरो आ गया, फिर चार को यहाँ ले आए, कितना दो बार डिवाइड हो गया, कितना चार आ गया, माइनस किया ज़ीरो आ गया। ओके, कितनी बार डिवाइड हो गया, इतनी बार, दो चार दो बार। फिर इसमें दो का डिवाइड किया कितना, एक दो एक बार डिवाइड हो गया, कितना आ गया, एक सौ इक्कीस आ गया। अब देखिए दोस्तों आपका एक सौ इक्कीस मैं दो का डिवाइड करके चेक किया, दो से डिवाइड नहीं हो रहा है, तीन का किया नहीं हो रहा है, पाँच का किया नहीं हो रहा है, सात का किया नहीं हो रहा है, लेकिन ग्यारह का डिवाइड हो रहा है। आगे प्राइम नंबर कौन सा है, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, ये आपके आगे के प्राइम नंबर है। तो इसमें ग्यारह का डिवाइड किया एक सौ इक्कीस में कितना, ग्यारह बार हो गया, ग्यारह में ग्यारह का डिवाइड किया कितना, एक बार हो गया। तो चार सौ चौरासी का आपका गुणनखंड क्या आ गए, फैक्टर क्या आ गए, ये आ गया दो, दो बार आ रहा है, ग्यारह भी आपका दो बार आ रहा है। हमें क्या चाहिए, इसका वर्गमूल का वैल्यू। दो समान संख्या का पेयर, दो समान संख्या का पेयर, प्रत्येक पेयर में से इसको एक बार यहाँ लिख देना है, ठीक है। सबका मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ गया, बाईस आ गया। तो इस प्रकार से चार सौ चौरासी का वर्गमूल का वैल्यू कितना है आपका, बाईस है। ओके, बहुत फटाफट कैलकुलेशन कर सकते हैं। अब आपके मन में कोई डाउट है तो उसको आप बार बार प्रैक्टिस कीजिएगा और नीचे कमेंट करें।